हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में print spooler प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है सर्विसेज। सर्विसेज टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है print spooler. यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ऐसे ही आपके केस में भी मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे आपको चेक कर लेना है स्टार्टर टाइप के आगे क्या सिलेक्टेड है। यदि आपके केस में भी यहाँ पे मैनुअल सिलेक्टेड होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अब आपको चेक कर लेना है। यदि आपके केस में सर्विस स्टॉप लिखा होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद ये सर्विस यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा। I hope जो प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन सिस्टम दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्रबल शूट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अदर ट्रबल शूट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रिंटर दिख जाएगा, इसके आगे यहाँ पे आप देखिएगा रन लिखा होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पे ट्रबल शूट होना शुरू हो जाएगा। जो भी प्रॉब्लम होगा ऑटोमेटिक उसको ट्रबल शूट कर देगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा, जो ये प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.